Hello friends, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एनालाइज करने वाले हैं bank Nifty और nifty 50 को कि एक्सपायरी के दिन कैसा परफॉर्म कर सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए, वेडनेसडे को मार्केट ऑफ है और मार्केट ओपन होगा Thursday वाले दिन, तो Thursday को है वीकली एक्सपायरी। तो देख लेते हैं हमें कौन कौन से लेवल्स जो है देखने को मिल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं अपना एनालिसिस। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए, मैं आपको अपनी पिछली कई वीडियो में ये बताते आ रही हूँ कि मार्केट अभी बुलिश नहीं है जब तक हमें कंफर्मेशन नहीं मिल जाता, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मार्केट काफ़ी अच्छा डाउन साइड तरफ को मूव कर रहा था और यहाँ पर इसने एक बाउंस बैक दिया और मैंने आपको बताया था कि जब तक हमें यहाँ पर कंफर्मेशन नहीं मिलेगी तब तक हम यहाँ पर मार्केट को बुलिश नहीं समझेंगे, यानी bank Nifty को हम यहाँ पर बुलिश नहीं समझेंगे। तो देखिए फ्रेंड, मार्केट यहाँ पर एक बाउंस बैक लिया और यहाँ पर एक फिर से इसने एक पुल बैक दिया। पुल बैक देने के बाद आज इसने फिर से यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक किया। एक सेकेंड, यहाँ पर ये लेवल मैंने आपको यहाँ पर लेवल से बताए थे कि मार्केट जो है इस लेवल से अगर निकलेगा और यहाँ पर अगर इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग मिलती है, अब यहाँ पर मार्केट अगर इस तरह से परफॉर्म करता है, यहाँ पर जिस तरह से यहाँ पर मूव किया और अब यहाँ पर अगर ये यहाँ पर इस लेवल पर रिटेस्ट कर जाए, यानी कि फिर से यहाँ पर इस लेवल पर सपोर्ट ले और उसके बाद ये मूव करे अप साइड के लिए, तो फिर यहाँ पर मार्केट जो है यानी bank Nifty यहाँ पर बुलिश नज़र आएगी। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड, यहाँ पर एक लेवल है, यहाँ पर मैं आपको ड्रॉ करके लाइन ड्रॉ करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर ये लेवल, अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दे देगा फ्रेंड, 39,550 के ऊपर हमें क्लोजिंग मिल जाती है इस लेवल के ऊपर, तब तब भी हम यहाँ पर bank Nifty को जो है यहाँ पर बुलिश समझेंगे। अभी भी मार्केट यहाँ पर बुलिश है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये जो है इस लेवल को ब्रेक नहीं किया, यानी यहाँ पर सपोर्ट बनाया, सपोर्ट बना के इसने अपसाइड मूव किया, मूव दिया, उसके बाद देखिए यहाँ पर छोटा सा पुल बैक और उसके बाद फिर से यहाँ पर अपसाइड का मूवमेंट। तो यहाँ पर देखिए bank Nifty अभी बुलिश नज़र आ रही है, प्रॉपर ये हम नहीं कहेंगे कि प्रॉपर बुलिश है, प्रॉपर बुलिश हम इस लेवल के ऊपर समझेंगे 39,500 के ऊपर। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे, अगर मैं यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूँ इस तरह से, तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये हमारी ट्रेंड लाइन है। तो मार्केट यहाँ पर निकलना शुरू हुआ है अपसाइड के लिए, यहाँ पर ये, क्योंकि यहाँ पर देखिए यहाँ पर सपोर्ट लिया, अगर ये आप इस इसे अगर सपोर्ट की ट्रेंड लाइन देखेंगे तो अपसाइड का मूव मूव दिया, उसके बाद फिर डाउन साइड। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये लो ब्रेक नहीं हुआ, उसके बाद फिर से इसने देखिए यहाँ पर ये लो ब्रेक नहीं हुआ। तो अब हमारे लिए जो नेक्स्ट मूवमेंट होगा डाउन साइड के लिए, अगर हम bank Nifty को अब हम बेयरिश समझेंगे तो हम इस लेवल के नीचे समझेंगे बेयरिश, यानी 38,000 के नीचे मार्केट जिस दिन क्लोजिंग देगा तो फिर से यहाँ पर bank Nifty जो है वो बुलिश नजर, सॉरी यहाँ पर बेयरिश नज़र आएगी। अभी मार्केट का जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा यहाँ पर चेंज होते हुए दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर ट्रेंड जो है वो चेंज हो रहा है प्रॉपर। यहाँ पर इस लेवल के ऊपर हम यहाँ पर bank Nifty को बुलिश समझेंगे। और चलिए अब हम देख लेते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर कि Thursday वाले दिन हमें जो है क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर हम चलते हैं, अगर आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो bank Nifty यहाँ पर इंट्राडे के पर्पज़ से यहाँ पर मार्केट जो है वो बुलिश है। यहाँ पर मैं इन लेवल्स को डिलीट कर देती हूँ, रिमूव कर देती हूँ यानी कि।
तो फ्रेंड यहाँ पर हम देखेंगे तो मार्केट थोड़ा सा यहाँ पर ट्रेंडी नज़र आ रहा है, यानी अप ट्रेंड की तरफ को मूव कर रहा है। अगर आप यहाँ पर इसका प्राइस एक्शन देखेंगे तो अभी तक ये डाउन साइड की तरफ को मूव कर रहा था, यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया। अब सपोर्ट लेके यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये लेवल ब्रेक नहीं हुआ। अभी तक क्या हो रहा था, मार्केट डाउन साइड तरफ को मूव कर रहा था और जो इसका पिछला हाई था ये ब्रेक नहीं हो रहा था। यहाँ पर ये देखिए, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो इसने लो बना लिया है, यहाँ पर ये लो ब्रेक नहीं हो रहा है, यानी इसका जो पिछला लो है यहाँ पर ब्रेक नहीं हुआ, अपसाइड का मूवमेंट मिला, मार्केट ने थोड़ा सा यहाँ पर पुल बैक लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये लो बना लिया, यहाँ पर ये लो ब्रेक नहीं हुआ। यहाँ पर ये देखिए, उसके बाद मार्केट आज यहाँ पर गैप अप ओपन हुआ, गैप अप ओपन होने के बाद इसने अपसाइड का मूव दिया। अब यहाँ पर देखिए, अगर मार्केट डाउन साइड तरफ को मूव करता है तो हमें यहाँ पर बेरिश कब होना है, इस लेवल के नीचे। जब तक मार्केट यहाँ पर 38,000 के नीचे नहीं आएगा तब तक हम यहाँ पर जो है मार्केट को बेरिश नहीं समझेंगे, बुलिश समझेंगे, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा ट्रेंड जो है वो चेंज हो रहा है। यहाँ पर ये देखिए, तो मार्केट यहाँ पर आता है, अगर जब तक इस लेवल को ब्रेक नहीं करेगा तब तक हम यहाँ पर मार्केट को बेरिश नहीं सम, समझ सकते हैं। अभी मार्केट का जो ट्रेंड है वो यहाँ पर चेंज होते हुए नजर आ रहा है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कौन कौन से लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं Thursday वाले दिन। तो यहाँ पर देखिए, मार्केट आज यहाँ पर गैप अप ओपन हुआ, यहाँ पर यानी या, यानी कि यहाँ पर गैप अप ओपन हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद इसने जो है यहाँ पर अपसाइड का ही मूव दिया, यानी गैप अप ओपन हुआ, ओपन होने के बाद इसने अपसाइड का मूव दिया। और यहाँ पर देखिए जो इसके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, यहाँ पर ये लेवल, यहाँ पर ये लेवल, इसने यानी कि इस लेवल से रिजेक्शन फेस किया है thirty nine thousand one hundred seventy eight के लेवल से। और यहाँ पर देखिए रिजेक्शन लेने के बाद इसने डाउन साइड का मूव दिया और यहाँ पर फिर से इसी लेवल के आसपास जो है यहाँ पर क्लोजिंग करी है। तो यहाँ पर हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट फ्रेंड यहाँ पर लेवल्स है, तो चलिए यहाँ पर मैं लेवल थोड़ा सा एडजस्ट कर देती हूँ। यहाँ पर ये लेवल यानी कि thirty nine thousand two hundred twenty six का जो लेवल है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर हमें अपसाइड का मूव देखना है तो फ्रेंड यहाँ पर इस लेवल के ऊपर हमें प्रॉपर क्लोजिंग मिले मिलनी चाहिए। अगर प्रॉपर क्लोजिंग मिल जाती है तब हम यहाँ पर अपसाइड के टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर जो फ्रेंड टारगेट होगा, चलिए मैं टारगेट बता देती हूँ। तो जो हमारे पास यहाँ पर टारगेट होगा, यहाँ पर ये लेवल हमारा, ये इस लेवल तक अपने टारगेट को देख सकते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा thirty nine thousand four hundred का लेवल, ये हमारे लिए फर्स्ट टारगेट होगा। और उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट जो टारगेट है वो है thirty nine thousand five hundred का लेवल, क्योंकि यहाँ पर ये एक साइकोलॉजिकल नंबर है तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल होगा thirty nine thousand five hundred का लेवल। तो ये हमारा यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट होगा। अगर ये भी ब्रेक होता है तो फिर यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट जो होगा वो होगा थर्टी नाइन थाउजेंड सॉरी हाँ thirty nine thousand five hundred ninety one ninety one के आसपास का लेवल है। तो यहाँ पर हम इन लेवल्स को यहाँ पर देख सकते हैं अपसाइड के लिए। तो यहाँ पर मैं लेवल ड्रॉ कर देती हूँ, लेवल लगा देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, सेकंड टारगेट फिर फिर हम यहाँ पर thirty nine thousand five hundred का लेवल देखेंगे। अगर ये भी ब्रेक करता है तो फिर यहाँ पर thirty thirty nine thousand five hundred ninety के आसपास का लेवल यहाँ पर हम Thursday वाले दिन यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये हमारा यहाँ पर टारगेट होगा।
अप साइड के लिए। तो इस लेवल को फ्रेंड ध्यान रखिएगा। अभी इसके ऊपर मार्केट जो है यहाँ पर अगर क्लोजिंग दे देता है तभी हम यहाँ पर अपसाइड का यहाँ पर मूव दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर इस लेवल से देखिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इस लेवल से रिजेक्शन फेस किया हुआ है और मूवमेंट आप देख सकते हैं इस लेवल से रिजेक्शन फेस करने के बाद कितना बड़ा मूव हमें डाउन साइड तरफ देखने को मिला है। तो इसलिए ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि हो सकता है यहाँ पर इस लेवल से जो है रिजेक्शन फेस करे और फिर से यहाँ पर हमें मूवमेंट यानी कि Thursday वाले दिन मूवमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है डाउन साइड के लिए। तो इस लेवल को ध्यान में रखिएगा। अब हम बात करें यहाँ पर डाउन साइड के लिए, तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर डाउन साइड के लिए अगर हमें आना है तो यहाँ पर ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल होगा। यहाँ पर ये लेवल अगर आप देखेंगे यहाँ पर ये लेवल इंपॉर्टेंट इसलिए है फ्रेंड क्योंकि इसी लेवल से देखिए यहाँ पर रिजेक्शन फेस किया, यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर रिजेक्शन फेस किया डाउन साइड, यहाँ पर रिजेक्शन फेस किया फिर से डाउन मूवमेंट। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर इस लेवल को ब्रेक तो किया लेकिन यहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाया और उसके बाद यहाँ पर इस लेवल से अपसाइड का मूव दिया और यहाँ पर देखिए यहाँ पर फिर से सपोर्ट लिया इसी लेवल के आसपास से और यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर फिर से सपोर्ट लिया। तो यहाँ पर ये लेवल हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है सपोर्ट के लिए। अगर डाउन साइड का मूव देखना है तो फिर thirty eight thousand nine hundred fifty का लेवल यहाँ पर ये ब्रेक हो, ब्रेक होने के बाद यहाँ पर जो है डाउन साइड का मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। तो डाउन साइड के लिए जो हमारे पास यहाँ पर फ्रंट टारगेट होंगे, तो जो यहाँ पर अगर ये मूव करता है डाउन साइड के लिए तो फिर यहाँ पर जो हमारे पास टारगेट होंगे तो ये हमारा यहाँ पर ये लेवल होगा हमारा फर्स्ट टारगेट। तो इस लेवल तक हम फर्स्ट टारगेट को देखेंगे। टारगेट होगा हमारा thirty eight thousand eight hundred sixteen के आसपास का लेवल, ये हमारा यहाँ पर टारगेट फर्स्ट टारगेट होगा। यहाँ पर मैं टारगेट लगा देती हूँ, ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। सेकंड टारगेट फिर हम यहाँ पर जो है यहाँ पर ये लेवल, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा thirty eight thousand six hundred ninety nine का लेवल, ये हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा। और ये भी अगर ब्रेक होगा तो फिर यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट कहीं ना कहीं फिर हम यहाँ पर इस लेवल तक देख सकते हैं। लेवल होगा हमारा यहाँ पर thirty eight thousand five hundred eighty eight के आसपास का लेवल। तो ये हमारे यहाँ पर फिर डाउन साइड के टारगेट है। यहाँ पर मैं लेवल लगा देती हूँ, ये हमारे यहाँ पर डाउन साइड के टारगेट है। सो फ्रेंड अब हम यहाँ पर बात करें गैप डाउन की, तो देखिए मार्केट अगर यहाँ पर गैप डाउन ओपन हो जाता है thirty eight thousand eight hundred के आसपास, यहाँ पर मार्केट कहीं पर ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद अगर यहाँ पर पहली कैंडल हमें यहाँ पर अगर पॉजिटिव मिलती है, यानी कि अगर हमें यहाँ पर मार्केट ओपन हो जाता है यहाँ पर और यहाँ पर कोई हमें यहाँ पर पॉजिटिव कैंडल मिलती है, तब हम यहाँ पर फिर से अपसाइड का मूवमेंट यहाँ पर हम देख सकते हैं अपसाइड के लिए। अगर यहाँ पर मार्केट ओपन होता है उसके बाद यहाँ पर अगर ये कंसोलिडेट करता है उसके बाद इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिलती है तो फिर हम यहाँ पर फिर से हमें यहाँ पर डाउन साइड का मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो डाउन साइड के लिए यहाँ पर हमें थोड़ा सा वेट करना होगा और कि वेट करने के बाद यहाँ पर देखेंगे क्या प्राइस एक्शन बन रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर वर्क करेंगे। और यहाँ पर अगर फर्स्ट कैंडल यहाँ पर हमें कोई पॉजिटिव कैंडल मिल जाती है इस लेवल के ऊपर तो फिर से यहाँ पर हम अपसाइड का मूवमेंट यहाँ पर हम देख सकते हैं, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड जो है फ्रेंड थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर जो सिनेरियो बन रहा है वो बाइंग ऑन डिप का है।
यानी कि जैसे ही थोड़ा सा यहाँ पर डाउन साइड की तरफ को मूव मिलेगा तो फिर यहाँ पर फिर से बायर एक्टिव हो सकते हैं और मार्केट को अप साइड तरफ को मूव कर सकते हैं। तो इस चीज़ को थोड़ा सा फ्रेंड ध्यान में रखिएगा। अब हम बात करें यहाँ पर गैप अप की, तो देखिए मार्केट अगर यहाँ पर गैप अप ओपन हो जाता है, अगर मार्केट यहाँ पर गैप अप ओपन हो जाता है, यहाँ पर यहाँ पर गैप अप ओपन होता है, अगर यहाँ पर इस लेवल के इस लेवल पर कोई हमें यहाँ पर निगेटिव कैंडल मिलती है तो फिर हम यहाँ पर डाउन साइड का मूवमेंट देख सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर कंसोलिडेट करता है, उसके बाद अगर ये अपसाइड तरफ को मूव करता है, यानी कि अगर मार्केट मान लीजिए यहाँ पर गैप अप ओपन होता है और गैप अप ओपन होने के बाद अगर यहाँ पर कंसोलिडेट करता है, यानी कुछ टाइम स्पेंड करता है, उसके बाद अगर ब्रेकआउट करेगा तो फिर यहाँ पर इस लेवल तक हमारा टारगेट हो सकता है। ये हमारा फर्स्ट टारगेट, सेकंड टारगेट फिर हम यहाँ पर इस लेवल तक, यानी कि जो लेवल्स हैं इन लेवल्स को हम देख सकते हैं अपसाइड के लिए। तो मार्केट जब गैप अप ओपन होगा थोड़ा सा हमें वेट करना है, यानी क्योंकि इस लेवल से फ्रेंड यहाँ से रिजेक्शन जब आया है तो काफ़ी मूवमेंट जो है हमें डाउन साइड का बड़ा मूव देखने को मिला है, तो इसलिए यहाँ पर इस लेवल पर थोड़ा सा हमें वेट करना होगा। या गैप अप ओपन होता है, अगर यहाँ पर मार्केट फ्लैट ओपन हो जाता है, फ्लैट ओपन होने के बाद यहाँ पर फ्लैट ओपन होने के बाद अगर इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग मिलती है तब हम यहाँ पर अपसाइड के अच्छे मूवमेंट यहाँ पर हम देख सकते हैं। और फ्रेंड यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर मैं आपको यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करके दिखाऊँ रेजिस्टेंस के लिए, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये यानी कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये लो ब्रेक नहीं हुआ, मार्केट यहाँ पर अपसाइड तरफ को मूव किया, थोड़ा सा यहाँ पर पुल बैक किया, यहाँ पर इसने ये लेवल यहाँ पर लो बनाया, उसके बाद अपसाइड का मूवमेंट दिया, उसके बाद देखिए यहाँ पर यहाँ पर ये लो बनाया, यानी कि यहाँ पर जो इसका पिछला लो है यहाँ पर ये पिछले लो को जो है ब्रेक नहीं कर पा रहा कर रहा है। तो ये हमारे लिए यहाँ पर एक हमने लाइन ड्रॉ कर ली है, ये हमारे लिए रेजिस्टेंस की सॉरी सपोर्ट की लाइन है। तो मार्केट जो है इस सब इस जो ये जो ट्रेंड लाइन है इस ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट ले सकता है, यानी कि यहाँ पर मार्केट जो है यहाँ पर फ्लैट ओपन हो, ओपन होने के बाद यहाँ पर आए, उसके बाद फिर से यहाँ पर इस लेवल पर सपोर्ट करे और फिर से यहाँ पर अपसाइड का मूवमेंट दिखा सकता है। तो मार्केट का ट्रेंड आप देख रहे हैं किस तरह से यहाँ पर मार्केट का जो ट्रेंड है वो चेंज हो रहा है। तो चलिए देखते हैं हम मार्केट किस तरह से बिहेव कर सकता है Thursday को। अब हम चलते हैं nifty 50 को देख लेते हैं। तो फिर यहाँ पर हम देख लेते हैं nifty 50 को। तो nifty 50 में देखिए यहाँ पर वन डे टाइम फ्रेम पर अगर मैं देखूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए डाउन साइड का मूव मिला, उसके बाद यहाँ पर एक बाउंस बैक, फिर यहाँ पर पुल बैक और उसके बाद यहाँ पर ब्रेकआउट। तो यहाँ पर ये लेवल हमारे लिए सपोर्ट का लेवल, सॉरी रेजिस्टेंस का लेवल था, और यहाँ पर ये लेवल हमारे लिए सपोर्ट का लेवल। मार्केट इसी के अंदर मूव कर रही थी, उसके बाद यहाँ पर आज ब्रेकआउट मिला और इसके ऊपर क्लोजिंग मिल चुकी है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर अब फ्रेंड ये लेवल होगा, यानी 17,350 के आसपास का लेवल होगा। अगर उस लेवल के ऊपर क्लोजिंग मिल जाती है फ्रेंड तो फिर यहाँ पर हम अपसाइड का फिर से मूवमेंट यहाँ पर जो है देख सकते हैं इस लेवल तक। तो यहाँ पर ये हमारे आने वाले टाइम पे ये टारगेट देखने को मिल सकता है।
यहाँ पर अगर 17,350 के ऊपर क्लोजिंग मिल जाती है और यहाँ पर जो इसका प्राइस एक्शन बन रहा है, यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर सपोर्ट लेके इसने अपसाइड का मूव दिया, फिर डाउन, फिर से अप। तो यहाँ पर अगर हम लाइन ड्रॉ करें तो यहाँ पर जो इसका जो यहाँ पर इसने जो सपोर्ट लिया हुआ है तो यहाँ से मूवमेंट जो है अब चेंज हो चुका है यहाँ पर। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ट्रेंड जो है वो चेंज होते हुए नजर आ रहा है। जैसे मैंने अभी आपको आपको bank bank nifty में बताया था वैसे ही यहाँ पर सिनेरियो nifty में भी है। तो इन लेवल्स को फ्रेंड ध्यान में रखिएगा, इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग मिलती है तो फिर यहाँ पर हम इस लेवल तक अपने टारगेट को देख सकते हैं। इस लेवल तक लेवल होगा हमारा 17,600 के आसपास का लेवल। सो फ्रेंड्स चलते हैं, अब हम देख लेते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो यहाँ पर हम चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर। सबसे पहले इसे रीसेट कर देती हूँ, इसे रिमूव कर दूँ। तो फिर यहाँ पर हम nifty को देख लेते हैं फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पर। सेकंड। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, यहाँ पर ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का लेवल है, क्योंकि यहाँ पर कई बार इसने जो है रेजिस्टेंस फेस किया हुआ है, यानी पहले ये रेजिस्टेंस के लेवल थे। यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर इस जब भी इस लेवल के आसपास आता था यहाँ से एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिला है। यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट यहाँ पर देखिए कितना अच्छा यहाँ पर अपसाइड तरफ को मूव कर रहा था, फिर से जब इस लेवल पर आया तो फिर से यहाँ पर हमें फॉल देखने को मिला। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आज मार्केट ने गैप अप ओपन किया, ओपन होने के बाद बायर्स इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे कि इस लेवल को ब्रेक कर दिया और ब्रेक करने के बाद यहाँ पर मूवमेंट अपसाइड की तरफ देखने को मिला। तो हमारे लिए जो यहाँ पर अब इंपॉर्टेंट लेवल है फ्रेंड, पहले हमारे लिए ये लेवल इंपॉर्टेंट लेवल था, यानी रेजिस्टेंस का लेवल था, अब हमारे लिए ये सपोर्ट का लेवल हो चुका है। तो इस लेवल को फ्रेंड ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पर जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट अब सब जो रेजिस्टेंस है, अब अभी तो हमारे लिए ये सपोर्ट का लेवल इंपॉर्टेंट, अब यहाँ पर ये लेवल रेजिस्टेंस का लेवल है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है मंडे को, सॉरी Thursday को। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, यहाँ पर ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल होगा और 17,230 का लेवल। अगर यहाँ पर मार्केट निकलता है, अगर ये मार्केट डाउन साइड तरफ को मूव करता है और इस लेवल को ब्रेक कर देता है, तो ब्रेक करने के बाद अगर ये इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिलती है तो फिर से यहाँ पर हम इस लेवल तक अपने टारगेट को देख सकते हैं। तो टारगेट का जो लेवल होगा यहाँ पर, यहाँ पर ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इस लेवल पर कई बार सपोर्ट लिया हुआ है। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर सपोर्ट लिया हुआ है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो फिर यहाँ पर इस लेवल तक हमें टारगेट देखने को मिल सकता है। 17,190 के आसपास का लेवल होगा। तो इस लेवल तक टारगेट हम देख सकते हैं। अगर ये भी ब्रेक होगा तो फिर डाउन साइड के लिए, तो फिर जो है यहाँ पर हम अगर इस लेवल के नीचे क्लोजिंग मिलती है तो फिर यहाँ पर हम इस लेवल तक अपने टारगेट को देख सकते हैं। डाउन साइड के लिए 17,140 के 45 के आसपास का लेवल होगा। तो ये हमारे यहाँ पर डाउन साइड के फ्रेंड यहाँ पर ये टारगेट है डाउन साइड के लिए। अब यहाँ पर बात करें अप साइड के लिए तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर बैंक सॉरी nifty जो है काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन बनाते हुए अप साइड तरफ को मूव कर रही है।
यहाँ पर ये देखिए, तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन बनाते हुए मूव कर रही है। अगर यहाँ पे आप लाइन को ड्रॉ करें तो ये अप ट्रेंड में है। तो यहाँ पर अगर इस लेवल को ब्रेक करता है अप साइड में, अगर यहाँ पर ये लेवल ब्रेक होता है फिर मार्केट यहाँ पर ओपन यानी कि ओपन होने के बाद इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग मिलती है, तब हम यहाँ पर अपसाइड के टारगेट देख सकते हैं। तो अपसाइड की तरफ जो हमारा टारगेट होगा यहाँ पर जो है seventeen thousand three hundred twenty two के आसपास का लेवल होगा यहाँ पर। तो ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा अपसाइड के लिए। अगर ये भी ब्रेक होता है तो फिर यहाँ पर जो हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा, नेक्स्ट टारगेट फिर हम यहाँ पर जो है इस लेवल तक देख सकते हैं, सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड फिफ्टी के आसपास का लेवल होगा, सॉरी फिफ्टी सिक्स का लेवल है। तो ये हमारे यहाँ पर अपसाइड के टारगेट है। और ये भी अगर ब्रेक होगा तो फिर नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर, एक सेकेंड, नेक्स्ट टारगेट फिर हम यहाँ पर इस लेवल तक, यहाँ पर ये लेवल है, रिजेक्शन लिया है यहाँ से, तो 17,392 के आसपास का लेवल यहाँ पर हम देख सकते हैं अपसाइड के लिए। तो ये हमारे यहाँ पर अपसाइड के टारगेट होंगे। ये हमारा फर्स्ट टारगेट, सेकंड टारगेट यहाँ पर ये लेवल होगा, नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर ये लेवल हमारा हो सकता है अपसाइड के लिए। अब हम बात करें यहाँ पर फ्रेंड गैप अप या गैप डाउन की, तो देखिए मार्केट अगर यहाँ पर gap up sorry gap down open हो जाता है और यहाँ पर देखिए क्लोजिंग जो हमें मिली है वो मिली है seventeen thousand two hundred seventy seven पर, और मार्केट अगर यहाँ पर कहीं पर seventeen thousand two hundred thirty के आसपास कहीं पर ओपन हो जाता है तो देखिए फ्रेंड मार्केट अगर यहाँ पर ओपन हो जाता है और इस लेवल के नीचे निकलता है, यानी कि यहाँ पर अगर कोई हमें निगेटिव कैंडल मिलती है तो फिर से यहाँ पर मूवमेंट थोड़ा सा हमें डाउन साइड की तरफ देखने को मिल सकता है इस लेवल तक। या फिर यहाँ पर अगर मार्केट ओपन होता है और यहाँ पर फर्स्ट कैंडल यहाँ पर कोई पॉजिटिव कैंडल मिलती है इस लेवल पर, क्योंकि यहाँ पर कई बार सपोर्ट लिया हुआ है, तो यहाँ पर अगर कोई पॉजिटिव कैंडल मिलती है इस लेवल के ऊपर तो फिर से यहाँ पर हम यहाँ पर जो है मार्केट को यहाँ पर बुलिश समझ सकते हैं और यहाँ पर जो मूवमेंट होगा वो हमें अपसाइड तरफ देखने को मिल सकता है। तो ये यहाँ पर ये हमारा फर्स्ट टारगेट, सेकंड टारगेट यहाँ पर ये होगा। अब हम बात करें यहाँ पर गैप अप की, तो देखिए फ्रेंड मार्केट अगर गैप अप ओपन हो जाता है, अगर यहाँ पर मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है तो देखिए यहाँ पर इस यहाँ पर जब मार्केट यहाँ पर था तो इसने गैप डाउन ओपन किया। ओपन करने के बाद देख सकते हैं कि मार्केट कितने दिन जो है इसी इस लेवल से, यानी कि इस लेवल को जब इसने ब्रेक किया तो काफ़ी दिन मार्केट इसी लेवल के नीचे रहा। तो ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल होगा रेजिस्टेंस के लिए। तो ये रेजिस्टेंस जो है फ्रेंड यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर मार्केट इस रेजिस्टेंस को यानी कि इस लेवल के ऊपर कहीं पर ओपन होता है तो थोड़ा सा हमें यहाँ पर वेट करना होगा। यहाँ पर अगर कंसोलिडेट करता है उसके बाद अगर अपसाइड तरफ को ब्रेक करेगा तब हम यहाँ पर अपसाइड के मूवमेंट देखेंगे। अगर यहाँ पर आ, आ, कुछ टाइम स्पेंड करने के बाद अगर इस लेवल को ब्रेक करता है डाउन साइड के लिए तो फिर से हम यहाँ पर डाउन साइड का थोड़ा सा मूव यहाँ पर हम डाउन साइड के देख सकते हैं। तो फ्रेंड ये था मेरा सिनेरियो बैंक सॉरी nifty 50 के लिए। देखते हैं मार्केट कहाँ पर ओपन होगा, गैप अप या गैप डाउन, उसके अकॉर्डिंग हम वर्क करेंगे। तब तक के लिए friends good bye and thanks for watching.